दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे कि इंडियन बैंक में कैसे आप अपना account opening form भर सकते हैं। मैं हमेशा आपके लिए एक नई नई चीज़ें ले आता हूं जिससे आप बैंकों के फॉर्म्स, account opening या गवर्नमेंट फॉर्म्स जो बैंक में अकाउंट खुलते हैं उनको आप भर सके। तो आज हम लोग देखेंगे ये इंडियन बैंक जिसमें इलाहाबाद बैंक मर्ज हो चुका है, तो आप कैसे उसका account opening form भर सकते हैं आराम से और जल्दी ही भर के आप ईज़िली दे सकते हैं, तो आपका अकाउंट आराम से खुल जाएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो, देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप जो ये ऊपर का पार्ट है यहाँ तक आप उसको छोड़ दीजिएगा, ये केवल ऑफिस यूज़ के लिए ही है, इसलिए इसको आपको कुछ भी नहीं भरना है। इसके बाद हम यहाँ आते हैं। अगर आपका एग्जिस्टिंग कस्टमर आईडी, अगर आपका पहले से ही इंडियन बैंक में कहीं पे किसी ब्रांच में खाता है तो आप अपने पासबुक में ये कस्टमर आईडी मिल सकता है, जिसे आप यहाँ भर देंगे तो खाता खोलने में बहुत आसानी होगी और दो मिनट में ही खाता खुल सकता है। अगर आपके पास ये एग्जिस्टिंग कस्टमर आईडी नहीं है तो कोई बात नहीं, फिर आप आगे आइए। अगर आपके पास है भी तो ये पूरा फॉर्म भरना है, और अगर है तो आप ये अगर कस्टमर आईडी डाल देते हैं तो बहुत आसानी हो जाती है बैंक वालों के लिए। फिर हम देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम अपना नाम भरेंगे। आपका नाम मिस्टर मिस, आप मेल या फीमेल जो भी हैं आप यूज़ कर सकते हैं। मिस्टर राम, अगर आपका नाम जो भी है आप यहाँ पे अपना नाम लिखिए। इसके बाद आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। इसके बाद आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है। इसके बाद आप अपना मार्शल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे, मैरिड है तो शादी हो गई है तो मैरिड, शादी नहीं हुई है तो अनमैरिड। इसके बाद आप अपने मदर एंड फादर का नाम यहाँ पे लिखेंगे। फादर का नाम सारे कैपिटल लेटर में ही लिखिएगा और एक एक ब्लॉक में एक एक लेटर ही लिखिएगा। ये मैंने नाम ऐसे ही लिए हैं रैंडम। आपका जो भी आधार कार्ड पे आइडेंटिटी कार्ड है, जो भी ओ वी डी है, ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट है, उसके हिसाब से आप अपना नाम यहाँ सब कुछ एग्जैक्ट सही डिटेल डालते हुए लिखिएगा। फिर number of dependent, number of dependent दोस्तों ये है कि आपके आपके आश्रित कितने लोग हैं। जैसे अगर आप कमाते हैं, आपके माता पिता नहीं कमाते हैं तो वो आपके डिपेंडेंट हुए, या आपकी शादी हुई है, आपकी वाइफ है तो वो वर्क नहीं करती है तो आपकी डिपेंडेंट है, या आपके बच्चे हैं वो आपके डिपेंडेंट हुए।
इसके बाद दोस्तों देखते हैं, अगर आप इलिटरेट हैं तो यस पे टिक करेंगे, नहीं है तो नो पे करेंगे। अगर यस है तो कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क लिख सकते हैं, स्कार या मोल या कुछ भी, ऑन नेक या जैसा है कहीं भी आप दे सकते हैं अगर है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद नेम ऑफ the guardian, अगर ये माइनर का फॉर्म है तो गार्जियन का नाम लिखना पड़ेगा, मदर या फादर का। अगर नहीं है तो आप इसको छोड़ दीजिए, और अगर है तो आप यहाँ नाम डाल के इनका रिलेशनशिप मदर फादर जो भी है डाल दीजिए। नेशनलिटी में आप इंडियन सेलेक्ट करिए। ऑक्यूपेशन टाइप में आप जो भी करते हैं, रिटायर्ड हैं, प्रोफेशनल है, सर्विस है, बिजनेस है या स्टूडेंट हैं, तो आप टिक कर दीजिए इसको। इसके बाद अगर इसमें एक ऑप्शन है, इसमें जो भी नहीं दिया, not categorise है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं आप क्या करते हैं। फिर मंथली इनकम आपको अपना देना है। मंथली इनकम अगर आप I T R file करते हैं तो उसके हिसाब से दीजिए, नहीं तो आप जो भी आपको पॉकेट मनी मिलती है, मान लीजिए आप स्टूडेंट हैं तो वो भी दे सकते हैं। इसके बाद अपना आप नेटवर्थ लिखेंगे। नेटवर्थ स्टूडेंट है तो जाहिर सी बात है कि पचास हज़ार, बीस हज़ार या जो भी है, और अगर आप अर्निंग है, सैलरीड है, तो आपको जो नेटवर्थ है आपके पास क्या चीज़ें हैं आप जोड़ के लिख सकते हैं। तो अप्रॉक्स में पचास हज़ार लिख देता हूँ यहाँ पे। फिर अपना आप रिलीजन सेलेक्ट करेंगे, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख या अदर जो भी हैं आप लिख सकते हैं। यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, general, O B C, S C, S T, जो भी आपकी कैटेगरी है। सर्टिफिकेट है आपके पास, सर्टिफिकेट देना नहीं है, बस आपको लिखना है, यहाँ पे टिक कर देना है केवल उसको। अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो यस टिक करेंगे, नहीं तो नो टिक करेंगे। अगर यस टिक करते हैं तो विजुअली इम्पेयर्ड हैं या डिफरेंटली एबल्ड हैं। विजुअली इम्पेयर्ड मतलब दोस्तों जो देख नहीं सकते हैं, डिफरेंटली एबल्ड मीन्स जिनके हाथ पैर या कुछ भी ख़राब हैं तो उनके लिए है। इसके बाद दोस्तों अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखेंगे, बिलो एस एस सी टेंथ से नीचे, एस एस सी टेंथ या हायर सेकेंडरी कोर्स तो आप ट्वेल्थ या ग्रेजुएट हैं तो ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट, कोई प्रोफेशनल सी ए डॉक्टर ही हैं तो वो कर सकते हैं, जो अप्रोप्रिएट हो आप लिखिए। इसके बाद आप डेजिग्नेशन है प्रोफेशन, मान लीजिए आप डॉक्टर हैं तो यहाँ डॉक्टर किस हॉस्पिटल में हैं वो लिख सकते हैं। यहाँ designation doctor, nature of business अगर बिजनेस करते हैं तो। अगर आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन, मतलब अगर आप आ, किसी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं या एम पी एम एल ए या कुछ भी हैं अगर पॉलिटिक्स से रिलेटेड, तो आप यहाँ पे एक्सपोज पे चेक करेंगे, या आप उनसे रिलेटेड हैं तो करेंगे, नहीं तो आप नन कर देंगे।
इसके बाद दोस्तों कंट्री ऑफ ज्यूरिसडिक्शन जो है वो हमारा इंडिया है, उसका शॉर्ट कोड जो है I N है, यहाँ पे दिया भी है इस फॉर्म में। इसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ, आप प्लेस ऑफ बर्थ जहाँ भी आपकी पैदाइश हुई है आप वो डाल सकते हैं। सिटीजनशिप इंडियन, आप इंडिया के हैं, इंडियन हैं। उसके बाद country of tax residence in India only and not in any other country outside, तो आपका जो टैक्स है आपका इंडिया में ही है तो आप इसको यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। और अगर आपके पास पैन नंबर या टिन नंबर है तो आप उसको यहाँ पे फिलअप करेंगे, अपना पैन नंबर लिख देंगे। और अगर आपके पास दोस्तों पैन नंबर नहीं है तो परेशान होने की बात नहीं है, आप यहाँ पे फॉर्म सिक्सटी भी भर सकते हैं। फिर सबसे ज़रूरी चीज़ पे आते हैं दोस्तों, जो कि है आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स। ये कॉन्टैक्ट डिटेल भरना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें आप अपना मोबाइल नंबर देंगे, मोबाइल नंबर बहुत ज़रूरी है, उस पर ही सारे आपके एस एम एस और आपके जो कम्युनिकेशन होंगे बैंक से वो सब आएंगे, तो ये देना बहुत ही ज़रूरी है। आप यहाँ अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दे दीजिए, जो भी आपका नंबर है जिस पे आप एस एम एस चाहते हैं कि आए। ईमेल आईडी भी दोस्तों ज़रूर दीजिए, बहुत सारी सर्विसेज स्टेटमेंट जैसे हैं ये सब ईमेल आईडी पे ही आपको मिल सकती हैं, इसलिए ईमेल आईडी भी आप दे दीजिए अपना, जो भी आपका है। अल्टरनेट नंबर है तो भी प्रोवाइड कर दीजिए, या आपके पास ऑफिस लैंडलाइन अभी भी है या रेसिडेंस ऑफिस का तो भी आप दे सकते हैं। फिर आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में या एड्रेस में जो आपके पास है passport, voter identity card, driving licence, Aadhaar card या कुछ अलग नरेगा कार्ड, तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। मान लीजिए मेरे पास वोटर कार्ड है और आधार कार्ड है, मैंने दोनों पे ही सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद अपना ये डॉक्यूमेंट नंबर, आप आइडेंटिफिकेशन नंबर किसी एक का आधार का या वोटर कार्ड का आप यहाँ पे लिख दीजिए। इश्यू डेट अगर है तो यहाँ डाल दीजिए, एक्सपायरी डेट है तो भी डाल दीजिए, नहीं तो आप इसे छोड़ दीजिए। इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ सबसे नीचे पेज के आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर करिए। फिर ये पहला पेज आपका दोस्तों ख़त्म होता है। फिर हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं।
तो दोस्तों हम आते हैं अपने दूसरे पेज पे। दूसरे पेज पे आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डिटेल डालना है। आप सबसे ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे एड्रेस डिटेल है। अगर आपका करंट एड्रेस है, परमानेंट एड्रेस है या ओवरसीज़ एड्रेस है, आप एन आर आई हैं तो आप ओवरसीज़ पे, नहीं तो अगर आप घर पे ही रहते हैं, कहीं बाहर जॉब नहीं करते हैं तो परमानेंट एड्रेस पे सिलेक्ट करिए और रेसिडेंशियल एड्रेस पे टिक करिए। आपका घर है या बिजनेस है आपका तो बिजनेस एड्रेस या रजिस्टर्ड ऑफिस या अनस्पेसिफाइड, यहाँ पे आप अपना एड्रेस, सिटी, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन के साथ लिख दीजिए। इसके बाद आता है कि अगर आप जैसे कहीं बाहर जॉब करते हैं तो आप अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस या लोकल एड्रेस आप दे सकते हैं। और अगर आप घर पे ही रहते हैं, कहीं बाहर नहीं है, अपने रेसिडेंस पे ही रहते हैं तो same as current and permanent address आप दे सकते हैं। इसके बाद अगर आपके करंट एड्रेस में या फिर आपका परमानेंट एड्रेस जो भी है, अगर वहाँ पे आपका लोकल प्रूफ नहीं है तो आप utility bill, P P O या F P P O number, property और म्यूनसिपल टैक्स रिसीट दे सकते हैं। डॉक्यूमेंट नंबर डाल के आप डेट यहाँ लिख सकते हैं। इसके बाद डिक्लेरेशन है दोस्तों कि सारे टर्म्स एंड कंडीशन आप मानते हैं। सेकंड जो महत्वपूर्ण है उसमें कि आप अपने डिक्लेरेशन देते हैं कि आप यू I D A I को अपना परमिशन देते हैं कि बैंक आपका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन कर सकता है, तो आप यस या नो दोनों में से कोई एक सिलेक्ट कर देंगे। यस करते हैं तो बैंक आपको ऑथेंटिकेट करने के लिए एलिजिबल हो जाएगा और नो करते हैं तो बैंक ऐसा आपके लिए नहीं करेगा। यहाँ पे आप अपना फ़ोटो लगाइए। फ़ोटो लगा के आप यहाँ पे सिग्नेचर करिए। सिग्नेचर दो तीन या चार आप करने की कोशिश करिए, जिससे कि आपको अगर सिग्नेचर थोड़ा बहुत करने पे इधर उधर होता है तो कुछ फ्लो में अंतर आता है। अगर आप तीन चार करेंगे तो बैंकर्स जो हैं उस फ्लो को पहचान के आपको पेमेंट कर देंगे, कभी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सिंगल सिग्नेचर की जगह तीन चार बार सिग्नेचर करें। इसके बाद अपना प्लेस लिखिए। मान लीजिए हम न्यू दिल्ली में हैं तो न्यू दिल्ली लिख दीजिए, फिर आप डेट डाल दीजिए अपना। इस पार्ट को आप छोड़ दीजिए, ये पार्ट केवल ऑफिस यूज़ के लिए है, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है इस पार्ट में, ये ऑफिशियल पर्पस के लिए है। लास्ट में आप यहाँ पे केवल सिग्नेचर करेंगे और इसको छोड़ देंगे। तो दोस्तों ये आपका सेकंड पार्ट जो है ख़त्म हो जाएगा। अब देखते हैं थर्ड पेज को। दोस्तों ये है हमारा थर्ड पेज। इसमें आप पहले वाले पार्ट को आप छोड़ देंगे, ये ऑफिस यूज़ के लिए है। सेकंड पार्ट में आप आएंगे तो यहाँ पे टाइप ऑफ अकाउंट पूछता है। आप सेविंग अकाउंट, नॉर्मल खाता, B S B D A, B S B D small, current, flexi deposit, capital gain, किस तरह खाता खुलवाना चाहते हैं। B S B D A और सेविंग अकाउंट में अंतर है। सेविंग अकाउंट नॉर्मल अकाउंट है जिसमें आपको मिनिमम बैलेंस रखना पड़ेगा। B S B D A में आप जीरो बैलेंस पे खाता खोल सकते हैं, करंट अकाउंट भी खोल सकते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट जो भी है। मान लीजिए आप जीरो बैलेंस पे खाता खोलना चाहते हैं तो इस पर चेक करिए, नहीं तो सेविंग बैंक पे चेक करिए। मोड ऑफ ऑपरेशन है। मोड ऑफ ऑपरेशन कई तरह के होते हैं, जैसे कि सेल्फ, आइदर और सर्वाइवर, फार्मर और सर्वाइवर, एनीवन और सर्वाइवर, जॉइंटली ऑपरेटेड, अदर। तो अगर आप सिंगल खाता केवल अपने ही नाम से खोल रहे हैं तो आप सेल्फ पे चेक कर सकते हैं।
और अगर आप जॉइंटली खोल रहे हैं तो इसमें आपको दो तीन ऑप्शन और मिलते हैं फ्रेंड्स, जैसा कि आइदर और सर्वाइवर, दोनों में से कोई एक भी साइन करके पैसा निकाल सकता है। फार्मर और सर्वाइवर, पहले वाला केवल खाता यूज़ करेगा, जब वो नहीं रहेगा तब सर्वाइवर यूज़ करेगा, नहीं रहने का इन the sense उसके डेथ पे। एनी वन और सर्वाइवर में है ऑप्शन कि दोनों में से कोई एक यूज़ करेगा और एक के न रहने पे दूसरा जो बचा रहेगा वो यूज़ करेगा। जॉइंटली ऑपरेटेड में बिना दोनों के सिग्नेचर के पैसा नहीं निकाल सकते। अदर में आपको स्पेसिफाई करना होगा किस तरह से आप अकाउंट ऑपरेट करना चाहते हैं। ए टी एम चाहिए तो यस कर दीजिए, यहाँ अपना नाम लिख दीजिए जो आपका ऑफिशियल नेम है। कार्ड टाइप में यहाँ पे इन्होंने केवल रुपये और मास्टर दिया है, वीज़ा का ऑप्शन नहीं है, तो आप रुपये पे चेक कर दीजिए। चेकबुक चाहिए तो यस करिए, इंटरनेट बैंकिंग पे भी यस करिए। ट्रांजैक्शन राइट्स दोनों एप्लीकेंट अगर ज्वाइंट है तो दोनों एप्लीकेंट को दे सकते हैं, नहीं तो सिंगल है तो केवल फर्स्ट एप्लीकेंट पे ही होगा। इसके बाद एस एम एस अलर्ट आपको चाहिए तो यस करिए। Phone banking services, mobile banking, passbook required, e statement, अगर आप ईमेल आईडी दी हैं तो आपका ई स्टेटमेंट भी मिल जाएगा। तो आपको जो भी सुविधा चाहिए आप यस कर सकते हैं, अन्यथा आप नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप फिक्स्ड डिपॉजिट का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आप फिक्स्ड डिपॉजिट भी यहाँ पे चेक करके खोल सकते हैं। मल्टी डिपॉजिट ऑप्शन भी है, रिकरिंग डिपॉजिट भी है, लेकिन ये हम बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये खाता खुलने के बाद ही ये सब चीज़ें चालू होंगी। और लास्ट में आप जो है यहाँ पे फिर लास्ट पेज पे आप सिग्नेचर कर देंगे यहाँ पे। अब देखते हैं दोस्तों फोर्थ पेज, जो कि इस बैंक का लास्ट पेज है। फोर्थ पेज मेनली दोस्तों नॉमिनेशन का है। इन the case कुछ अगर आपको हो जाता है, आप नहीं रहते हैं तो आप किसको नॉमिनेट करेंगे जो पैसा आपको मिले, तो यहाँ पे आई वी अपना नाम लिखिए और इसके बाद किस बैंक का ये किस ब्रांच में आप भर रहे हैं इंडियन बैंक के, मान लीजिए न्यू दिल्ली ब्रांच है दिल्ली में। उसके बाद अगर आप नॉमिनेट अगर पासबुक को प्रिंट करना चाहते हैं कि नॉमिनेशन किसके नाम से है तो यहाँ पे चेक कर दीजिए। टाइप ऑफ डिपॉजिट में सेविंग या आर डी या डिपॉजिट आप जो भी डाल रहे हैं उसको आप लिख के अकाउंट नंबर जो भी जनरेट होगा बाद में बैंक डाल देगा। केवल आप डिटेल्स ऑफ नॉमिनी डालिए, अगर कस्टमर आईडी है तो इजी होगा बैंकर्स के लिए, उसको सिस्टम में केवल कस्टमर आईडी डालते ही सारी डिटेल फेच कर लेगा। और अगर नहीं है तो आप उनका नाम लिखिए, मिस्टर जो भी हैं, श्याम मान लीजिए आपके फादर हैं, मोबाइल नंबर डाल दीजिए, रिलेशनशिप विद डिपॉजिटर डालिए कि आपके रिलेशन में क्या लगते हैं, मदर फादर हस्बैंड, एज डालिए। एज डालने के बाद अगर नॉमिनी है, अगर माइनर है तो उसका भी आप डेट ऑफ बर्थ डालिए। और किसी को आप अपॉइंट करेंगे कि अगर आप नहीं रहते हैं तो क्योंकि वो माइनर अठारह साल से कम है तो किसको पैसा मिलना चाहिए जो कि नॉमिनी के बिहाफ पे लेगा। इसके बाद दोस्तों आप अपना यहाँ पे सिग्नेचर करिए। सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पे लास्ट में अगर आप चाहते हैं कि आप नॉमिनेट नहीं करना चाहते हैं किसी को भी किसी कारण से, तो आप यहाँ पे चेक करके आप अपना सिग्नेचर कर दीजिए। अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो वहाँ पे विटनेस आपको डालना होगा, कोई दो लोग विटनेस करेंगे, और अगर अंगूठा नहीं लगाते हैं तो बस सिग्नेचर से काम चल जाएगा। इसके बाद दोस्तों ये डिक्लेरेशन एंड अंडरटेकिंग्स हैं, आप डिक्लेरेशन देंगे, ये गाइडलाइंस आप पढ़ लीजिए। अगर केस अगर अकाउंट माइनर का है तो यहाँ पे minor who is my father, I declare that the date of the birth of the minor, जो कि अगर डेट ऑफ बर्थ है अगर माइनर का तो वो क्या लगते हैं आपके सन यहाँ पे हो जाएगा, या फिर नेफ्यू नीस जो भी है वहाँ पे आप लिख देंगे। फिर यहाँ पे आप प्लेस में न्यू दिल्ली लिखेंगे, डेट डालेंगे, सिग्नेचर करेंगे। ये पार्ट, इसके बाद ऑफिस का पार्ट है, ये आप छोड़ देंगे ऑफिस के पार्ट को, इसमें आप कुछ भी नहीं भरेंगे। तो दोस्तों ये आपका फॉर्म पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। दोस्तों फॉर्म पूरी तरह से भरा रहता है तो बैंक वालों को भी खोलने में इजी रहता है, नहीं तो बैंक वालों को फॉर्म भरना पड़ता है पूरे अच्छे से तभी वो खोलेंगे, और इसमें टाइम भी वेस्ट होता है क्योंकि बहुत सारा अकाउंट्स आता है उसको खोलना पड़ता है, और फॉर्म भी रूटीनली चेक होते हैं इंस्पेक्टर के द्वारा। तो अगर आप इजीली फॉर्म भर के देंगे तो खोलने में समय ज़्यादा नहीं लगेगा, वो आपको भी इजी हो जाएगा। दोस्तों इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। इसी तरह मैं आपके लिए और भी फॉर्म्स ले आऊँगा अलग अलग बैंकों के, और जो आपको भरने में कठिनाई होती है या प्रॉब्लम फेस करते हैं आप कमेंट में भी इसको मेंशन कर सकते हैं और मैं आपके सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में।